दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। भारतीय जनता पार्टी को हरियाणा में मेजोरिटी मिलने के बाद में, मैंडेट मिलने के बाद में अब सरकार गठन की कवायद पूरे जोरों पर है। 16 तारीख को, यानी कि आज से सी ठीक एक दिन बाद, कल का दिन बाकी रह गया 15 तारीख का, 16 तारीख को हरियाणा विधायक दल की बैठक होगी, जिसके लिए हरियाणा भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली ने संदेश भी जारी कर दिया है कि सभी विधायक 16 और 17 को चंडीगढ़ में मौजूद रहेंगे। तो 16 तारीख को बैठक होगी विधायक दल की, उसके अंदर विधायक दल का नेता चुना जाएगा और 17 तारीख को शपथ होगी सरकार की, मुख्यमंत्री बन जाएंगे और साथ में सरकार का आकार लेगी, वजीर भी बनेंगे। मैं आपसे लगातार चर्चा में हूं कि हरियाणा सरकार के अंदर मंत्री कौन बन सकते हैं, हरियाणा की नई सरकार में कौन से नेताओं का, कौन से समाज से कौन से नेता का मंत्री पद पर नंबर लग सकता है। मैंने आपसे पहले वीडियोस में बात की वैश्य अग्रवाल समाज की और पंजाबी समाज की, आप दोनों में देख सकते हैं वैश्य अग्रवाल समाज वाला और इसमें देख सकते हैं आप पंजाबी समाज से किस नेता का नंबर लग सकता है। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा दक्षिण हरियाणा का एक प्रमुख समाज, यदुवंशी यादव समाज। पिछले दिनों यादव समाज ने, यादव महासभा ने एक बैठक की और उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी के आला कमान से ये मांग की कि यदुवंशी यानी कि अहीरवाल से अब की बार मुख्यमंत्री पद दिया जाए। मांग की, ये कहा कि क्योंकि हरियाणा की सरकार बनाने में चाहे 2014 की, 2019 की, 2024 की, यादव समाज का बड़ा योगदान रहा, अहीरवाल का, दक्षिण हरियाणा का बड़ा योगदान रहा, इसलिए दावा है कि सरकार में यादव समाज को, और दावा ये है, मांग ये है कि मुख्यमंत्री बनाया जाए। मुख्यमंत्री कौन बनेगा ये तो 16 तारीख को विधायक दल की बैठक के अंदर मुख्यमंत्री पद का नाम तय हो जाएगा। विधायक दल की जब बैठक होगी जिसमें अमित शाह होंगे, मोहन यादव होंगे, वो तय कर देंगे, यानी कि विधायक दल की बैठक होगी, विधायक दल की बैठक के अंदर मुख्यमंत्री पद का नाम प्रस्तावित हो जाएगा। मैं आपसे चर्चा में हूं कि मंत्री कौन बनेंगे, तो यादव समाज से सरकार के अंदर मंत्री कौन बन सकते हैं, बड़ी चर्चाएं इस बात की हैं। 2014 की सरकार हो या 2019 की सरकार हो, अहीरवाल को पूरा राइट मिला, एक कैबिनेट मिनिस्टर और एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट, यानी कि दो तो ये कम से कम रहे। चाहे 2014 की सरकार थी, राव नरबीर सिंह थे उसके अंदर और ओपी यादव थे और उसके साथ में बनवारी लाल थे। 2019 की सरकार थी अगर, तो फिर राव अभय सिंह थे, डॉक्टर बनवारी लाल थे, मंत्री सब बने। अब बात आ जाती है 2024 की।
इस चुनाव के अंदर 2024 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर जो छह नेता चुनाव जीत करके आए यदुवंशी समाज की, यादव समाज के, उनमें राव नरवीर सिंह बादशाहपुर से विधायक बने, ओपी यादव नारनौल से विधायक बने, कंवर सिंह यादव महेंद्रगढ़ से विधायक बने, आरती राव विधायक बनी अटेली से, अनिल यादव विधायक बने कोसली से और लक्ष्मण सिंह यादव विधायक बने रेवाड़ी से। ये छह विधायक यादव समाज के बनकर के आए। वैसे दक्षिण हरियाणा के और अहिरवाल की बात करें तो 11 में से 10 भारतीय जनता पार्टी के जीते, 10 नेता। मुकेश शर्मा जीते गुरुग्राम से, डॉक्टर कृष्ण कुमार जीते बावल से। अगले वीडियो में आपसे उनका जिक्र करूंगा और जब और ये दो ब्राह्मण समाज की और एससी समाज की बात करेंगे। इस वीडियो में आपके साथ हूं मैं यादव समाज को लेकर के कि यदुवंशियों में, यादवों में कौन मंत्री बन सकते हैं। राव नरवीर सिंह बादशाहपुर के विधायक बने हैं, बड़ी हेकड़ के साथ में टिकट लेके आए थे, बड़ा अपना पूरा उन्होंने ताकत दिखा करके और भारतीय जनता पार्टी ने उनको टिकट दिया। अमित भाई शाह ने उनको बुलाया, बैठक की और बैठक करके उनकी टिकट मिली उनको। बड़े अंतर से चुनाव जीते। राव नरवीर सिंह का चुनाव जीतने का बड़ा मार्जिन रहा है। और अब बात आ जाती है सरकार के अंदर मंत्री बनने की। राव नरवीर सिंह चौथी बार विधायक बने हैं। उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार विधायक बने थे, उन्नीस सौ छियानवे में फिर विधायक बने, उसके बाद 2014 में विधायक बने और अब 2024 में विधायक बने हैं। उन्नीस सौ सत्तासी में भी वो जब सरकार में विधायक बने तो पहले हाउसिंग बोर्ड के चेयरमैन और फिर उसके बाद में लगभग दो साल बाद मंत्री बने। चौधरी बंसीलाल की सरकार बनी उन्नीस सौ छियानवे में तो उसमें भी मंत्री बने। 2014 में सरकार बनी मनोहर लाल खट्टर की तो उसके अंदर भी मंत्री बने। मैं तीनों का बता दूं आपको कि उन्नीस सौ सत्तासी की जो सरकार बनी चौधरी देवीलाल की, उस सरकार में बागी हुए राव नरवीर सिंह। उन्नीस सौ छियानवे में सरकार बनी चौधरी बंसीलाल की, उस सरकार में भी बागी हुए राव नरवीर सिंह। सरकारें गिरी दोनों। उसके बाद में अगर बात आ जाती है मनोहर लाल खट्टर जी की सरकार के अंदर बढ़िया पावरफुल महकमा वजीर हुए, तो सरकार के अंदर भी मनोहर लाल के खिलाफ एक विधायकों का एक ग्रुप बना था, उसमें राव नरवीर सिंह का नाम था। ये राजनीतिक सूत्र लगे जगह आपको बताया करते हैं। शायद यही कारण रहा था कि 2019 में टिकट नहीं मिला और अब 2024। राव नरवीर सिंह बड़े अंतर चुनाव जीते हैं, चार बार के विधायक है, दावा मजबूत है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि राव इंद्रजीत सिंह को संतुष्ट रखने के लिए, खुश रखने के लिए राव नरवीर सिंह का नंबर मंत्री पद पर शायद ही आए। मुझे लगता नहीं कि राव नरवीर सिंह को इस सरकार में वजीर बना जाए, क्योंकि 2024 का अनु चौदह का अनुभव और दूसरा राव इंद्रजीत सिंह को इसी बात से भी आधा 50% संतुष्ट तो राव इंद्रजीत सिंह इस बात से हो जाएंगे कि भाई राव नरवीर मंत्री नहीं बनाए जा रहे हैं।
अगली बात आती है ओपी यादव। ओम प्रकाश यादव नारनौल से दूसरी बार विधायक हैं। मिनिस्टर ऑफ स्टेट पे शायद उनका नंबर लग सकता है, पहले भी उनकी बात चलती थी, अब भी उनका नंबर लग सकता है। तीसरे हैं कंवर सिंह यादव, महेंद्रगढ़ के विधायक। वीडियो के अंत में कंवर सिंह यादव पर आएंगे, पहले बीच में बात करते हैं आपसे। आरती राव चौथी विधायक अटेली से, राव इंद्रजीत सिंह की बेटी। एड़ी चोटी का जोर लगा चुनाव जीतने में आरती राव को। अतर लाल ने बिल्कुल एक तरह से कहे तो पसीने बहवा दिए पूरे से राव इंद्रजीत साहब सिंह साहब के। अटेली का चुनाव ऐसा था कि एक तरफ राव इंद्रजीत सिंह और उनके समर्थक और सामने राव इंद्रजीत सिंह विरोधी, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी में ही थे, चाहे वो बीजेपी के ही नेता थे, संतोष यादव से लेकर के और तमाम नाम आप, आप नाम आप खुद गिनते रहें, सोचते रहें और आप माइनस प्लस करते रहें। यानी कि एक तरफ राव इंद्रजीत सिंह समर्थक नेता, दूसरी तरफ राव इंद्रजीत सिंह विरोधी नेता। आरती राव को चुनाव जिताने में कामयाब हो गए शूटर बिटिया, बिटिया को। राव इंद्रजीत सिंह की दावेदारी मुख्यमंत्री पद को भी लेकर है, करते रहे हैं बिल्कुल। साथ में ये भी कह दिया कि बगावती नहीं हूं, लेकिन दावा कभी छोड़ा भी नहीं। राव इंद्रजीत सिंह सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर केंद्रीय राज्य मंत्री हैं, स्वतंत्र प्रभार के भी। उनकी टीस थी कि उनको कैबिनेट मंत्री क्यों नहीं बनाया गया, उनसे जूनियर्स को बना दिया गया कई बार। और राव इंद्रजीत सिंह मुंह पे आई बात रखते नहीं है, खुली कह देते हैं, स्पष्ट कहा था। मुझे लगता है कि आरती राव को मंत्री शायद हरियाणा सरकार में ना बनाया जाए और राव इंद्रजीत सिंह को आने वाले समय में सेंट्रल गवर्नमेंट में प्रमोशन मिल जाए। ये बड़ा कारण हो सकता है कि इधर राव नरबीर सिंह को और ना बनाया जाए और दूसरा राव इंद्रजीत सिंह को आने वाले समय के लिए प्रमोशन दे दिया जाए। अनिल यादव पहली बार विधायक बने हैं, कोसली से विधायक हैं, मंत्री पद पर इनका नंबर नहीं आएगा, कुछ और जिम्मेदारी मिल सकती है। लक्ष्मण सिंह यादव रेवाड़ी से विधायक बने हैं, दूसरी बार के विधायक हैं। अगर मंत्री पद पर मैं बात करूं कैबिनेट रैंक के लिए तो यदुवंशी समाज में लक्ष्मण सिंह दावा यादव का दावा मजबूत है। चिरंजीव राव को बड़े अंतर से हराया है, लेकिन लक्ष्मण सिंह यादव के सामने है कंवर सिंह यादव। कंवर सिंह यादव की आरएसएस की पृष्ठभूमि है, पुराने नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष से लेकर के और कई अन्य पदों पर भी रहे हैं। जिस कैटेगरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाते हैं, यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक की कैटेगरी में, मुझे बता रहे थे वहाँ के मेरे परिचित लोग कि कंवर सिंह यादव भी उसी में आते हैं। कंवर सिंह यादव को टिकट बहुत सोच समझ करके दिया गया था और उस बात को कंवर सिंह यादव ने पूरा भी कर दिया। रामविलास शर्मा को टिकट मिलने की बात थी, रामविलास शर्मा का टिकट काट करके वहाँ तमाम ड्रामा हंगामा सब कुछ हुआ, कंवर सिंह यादव को टिकट मिला।
चर्चा है कि कंवर सिंह यादव के लिए भारतीय जनता पार्टी में कुछ सोचा जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी के जो आला कमान है उसकी सोच में कंवर सिंह यादव का नाम है। और अगर मैं कैबिनेट मंत्री की बात करता हूं सरकार के अंदर, जो मैंने आपको दो नाम बताए, कंवर सिंह यादव और लक्ष्मण यादव, इनके अंदर कंवर सिंह यादव का नाम ऊपर जाता है और इनके लिए भारतीय जनता पार्टी में फिर दोहरा रहा हूं कि काफ़ी बड़ा भी सोच रहे हैं। तो इस लिहाज से कंवर सिंह यादव सरकार के अंदर वजीर हो सकते हैं। अगर आपको एक बार फिर से संक्षेप में बता दें कि यादव समाज से सर, हरियाणा सरकार के अंदर किनका नंबर लग सकता है, तो आपको सीरियल वाइज बता दें, दो नाम ऐसे कि जिनको मुझे लगता है कि जिनका मंत्री पद पर नंबर नहीं आएगा, आरती राव और अनिल यादव, इनको मंत्री पद पर इनका नंबर नहीं आएगा। तीसरा नाम बता दूं तो राव नरवीर सिंह का नाम पूरी तरह खटाई में है। राव नरवीर सिंह को मिनिस्ट्री शायद ही मिले। अब आ जाते हैं तीन और नाम, तो ओपी यादव का नाम मैंने आपको बताया मिनिस्टर ऑफ स्टेट के लिए, और इसके बाद में आ जाते हैं दो नाम, कंवर सिंह यादव और लक्ष्मण सिंह यादव। कंवर सिंह यादव का नंबर वन और लक्ष्मण यादव नंबर दो। कैबिनेट मंत्री की बात अगर आएगी और मिनिस्टर ऑफ स्टेट के लिए ओपी यादव, ये तीन नाम यदुवंशियों में, यादवों में है जिनको सरकार के अंदर वजीर की जिम्मेदारी मिल सकती है, जो सरकार में मंत्री बन सकते हैं। आप मेरी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।